Hello everyone, welcome to my channel Hindi tarot deck 222। मैं हूं पल्लवी। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस, आज मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक और नई रीडिंग। और आज हम ये देखने जा रहे हैं कि आप जिस पर्सन के साथ डील कर रहे हैं या जिनके लिए भी आप आज इस रीडिंग तक आए हैं, कल देर रात तक ये पर्सन किस एनर्जी में रहे, किस सोच में रहे, क्या कुछ इनके मन में, इनके दिल में कल देर रात तक चलता रहा आपको लेकर या आपके साथ इनका जो भी रिश्ता है उसको लेकर। तो वो चीज़ें आज मैं Candle Wax के थ्रू देख रही हूँ। आपको बस इतना ज़रूर से ध्यान रखना होगा कि जब मैं यहाँ पर रीडिंग कर रही हूँ तो उस दौरान पे आपको अपना पूरा का पूरा फोकस अपने पर्सन के ऊपर बनाए रखना है जिनके लिए आप ये रीडिंग देख रहे हैं और जानना चाह रहे हैं कि कल देर रात तक ये पर्सन किस एनर्जी में रहे। उसके अलग रीडिंग की शुरुआत करने से पहले आपको अपने इष्ट देव, अपने प्रभु, अपने यूनिवर्स को ग्रेटिट्यूड ज़रूर से देना है। तो चलिए जी शुरुआत कर लेते हैं। गाइड कीजिए universe please, divine please, archangels please, holy angels please, spirit guide, मुझे गाइड कीजिए और बताइए। सबसे पहले आप फ्लेम को बहुत ध्यान से देखिएगा, अपने पार्टनर का नाम आप लीजिएगा, उन्हें विजुअलाइज करके, यानी कि ऐसा सोच कर कि वो आपके साथ हैं, आप दोनों एक दूसरे के साथ बैठकर बात कर रहे हो, अपने दिल की बातें रख रहे हो और दोनों ही एक दूसरे की बात से सेटिस्फाई हो। अब अपने पार्टनर का नाम लीजिएगा 3 बार और अपने चेहरे पर उसी तरह से स्माइल लेकर आइएगा जिस तरह से आप एक वक्त पे एक दूसरे के साथ रहकर स्माइल करा करते थे। अब देखते हैं कि कल देर रात तक ये पर्सन किस एनर्जी में रहे, किस सोच में रहे। गाइड कीजिए और बताइए यूनिवर्स, गाइड कीजिए। देखिए ये पर्सन ना जो भी आपके बीच में दूरियां चल रही है ना, उस दूरी से बिल्कुल भी खुश नहीं है। कल देर रात तक जैसे वो दूरियां इन्हें बेइंतहा खल रही हों। यहाँ पर मुझे दूरियों के पीछे की वजह दिख रही है 4 लोग, थर्ड पार्टी, जिनकी वजह से आप दोनों आज की डेट में साथ होकर भी साथ नहीं हो। उस चीज़ को ये पर्सन कल देर रात तक बहुत ज़्यादा महसूस करते रहे और उसे सोच सोच कर जैसे कि ये पर्सन बहुत ज़्यादा निराश रहे हैं। यानी कि जो आप लोगों के बीच में अब हालात चल रहे हैं, उन हालात से ये पर्सन अपने आप को बिल्कुल भी खुश नहीं पा रहे थे। उस चीज़ का दर्द इस पर्सन के दिल में जैसे कि झलक झलक कर बाहर आ रहा था। बेसिकली ऐसा दिख रहा है कि ये पर्सन ना अपनी खुशियों के लिए, आपके लिए बोल नहीं पा रहे हैं।
उस चीज़ को ये पर्सन महसूस कर रहे थे। हालांकि इन्हें ये लग रहा था कि ये झूठ सच कब तक चलता रहेगा, इस झूठ और सच से इन्हें फाइट तो करनी पड़ेगी, इसका सामना तो करना पड़ेगा, लेकिन एक मन में जो एक उदासी है ना, वो इस पर्सन के दिल में कल देर रात तक चली है। यहाँ पर C letter, L letter, number 7 यानी कि जुलाई मंथ, Z letter, ये सभी मुझे दिखाई दे रहा है। आपके साथ ना एक स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन ये पर्सन फील कर रहे थे। एज एन आपके साथ जब भी रहे हैं, जितने भी पल रहे हैं, एक अजीब सी ही स्ट्रेंथ इनके अंदर आई है, यानी कि बोलने की स्ट्रेंथ, अपनी खुशियों के लिए लड़ने की स्ट्रेंथ इनके अंदर आई है। लेकिन बाद आपके जैसे एकदम कमज़ोर पड़ गए हो। इस चीज़ को, इस फ़र्क को ये पर्सन कल देर रात तक महसूस कर रहे थे। ऐसा दिख रहा है जैसे कि कल देर रात तक इस पर्सन ने एक ऐसा ख्वाब देखा जिसमें आप इनसे दूर जा रहे हो और आपको दूर करने वाले ये है, चाहे वो हकीकत में भी एक वक्त पे हुआ हो, लेकिन उस ख्वाब में आपको अपने आप से खुद से धकेला और वो ख्वाब इन्हें ना एकदम से ठंडा कर गया, वो ख्वाब इन्हें एकदम से मेंटली लेवल पर स्टक कर गया और उस ख्वाब को देखने के बाद ये पर्सन सो नहीं पाए। एक अजीब सी बेचैनी, एक अजीब सी उलझन इनके मन में, इनके दिल में कल देर रात तक चली है। जैसे कि उसके बाद इन्हें सोने में बहुत वक्त लगा हो, बहुत घंटों बस बैठे रहे हों, मोबाइल देखते रहे हों, आपकी फ़ोटो इनके पास है या डीपी जो भी इनके पास आपके रिगार्ड मेमोरी है, चैट है, उसे ही पढ़ने बैठ गए हों, तो उसकी भी पॉसिबिलिटीज़ बन रही है। यहाँ पर टी लेटर मुझे दिखाई दिया है, 6 नंबर, 9 नंबर यानी कि जून एंड सितंबर मंथ भी बहुत क्लियरली दिख रहा है। इनके दिल में कल देर रात तक इस तरह की इनसिक्योरिटी चली है कि इन्होंने आपको अपने आप से दूर करा और जब इन्होंने आपको अपने आप से दूर करा तो आप अब किसी और के हो गए हो, आपके साथ कोई और इन्हें दिखाई दिया, उसे ये महसूस कर रहे थे। और वो चीज़ें इनके दिल में बहुत ज़्यादा जैसे कि नेगेटिविटी डाल रही हो, बहुत ज़्यादा मेंटली लेवल पर इन्हें परेशान कर रही हो, तो ऐसा भी यहाँ पर दिख रहा है मुझे। ऐसा दिख रहा है जैसे इनके दिल में ये चीज़ें थी कि भाई अगर तुम मेरे लाइफ से दूर चले जाओगे ना तो मैं तुम्हारे बिना कुछ भी नहीं हूँ, मेरी कोई पहचान नहीं है, मैं नहीं हूँ। तो वो चीज़ें सोच सोच कर ये पर्सन अपने आप को इमोशनली लेवल पर कल देर रात तक बहुत ज़्यादा कमज़ोर पा रहे थे। पॉसिबिलिटीज़ मुझे दिख रही है कि आपके पार्टनर को ना थोड़ा सा हेल्थ इश्यूज अब चल रहा है, ठीक है, मतलब एक ऐसा है जैसे कि कुछ चीज़ें इनके, कुछ डिप्रेशन, कुछ ओवर थिंकिंग अब इनकी बॉडी पर भी इफ़ेक्ट डाल रही हो, इनकी हेल्थ पर भी असर डाल रही हो, उसकी भी पॉसिबिलिटीज़ बन रही है यहाँ पे।
इनके दिल में कल देर रात तक ये चीज़ें थी कि अब ये आपसे ना जो अभी तक छुपाते आ रहे हैं अपनी फीलिंग्स, अपने इमोशंस, ये और ज़्यादा नहीं छुपा पा रहे हैं, और ज़्यादा ये नहीं छुपा पाएंगे। इन्होंने जैसे बहुत कोशिशें कर ली आपसे दूर जाने की, मूव ऑन करने की, आपसे नाराज़ होने की, नाराज़गी दिखाने की, लेकिन कल देर रात इनके दिल में ये चीज़ें थी कि इस ख्वाब ने ही जैसे मुझे इतना झंझोड़ दिया तो मैं तुमसे दूर कैसे जा पाऊँगा या कैसे मैं जा पाऊँगी। इस रिश्ते के टूटने का सपना ही मुझे इतना डरा गया, इतना निराश कर गया, तो मैं तुम्हें एक्चुअली मैं अपनी लाइफ से कैसे दूर जाते हुए देख लूँ। तो वो चीज़ें इस पर्सन के मन में कल देर रात तक चली हैं। ऐसा दिख रहा है कि ये पर्सन ना अब ज़्यादातर अकेले रहते हैं, इन्हें अकेला रहना ज़्यादा पसंद आ रहा है कि क्योंकि उस अकेलेपन में आप हो, आपका साथ है, आपसे जुड़ी हुई यादें हैं। यहाँ पर ए लेटर बनता हुआ दिख रहा है, हिंदी का अक्षर ए, तो हो सकता है आपके पार्टनर या आपके नाम का जो फर्स्ट लेटर है वो ए से बनता हो, या आप लोग अक्सर जो अपने साइंस करते हो ना, सिग्नेचर आपके पार्टनर या आप हिंदी में करते हो, उसकी भी पॉसिबिलिटी है। नंबर 3 यानी कि मार्च मंथ भी मुझे बेहद इम्पॉर्टेंट दिख रहा है आपके लिए। कल देर रात तक इनके दिल में ये चीज़ें थी कि मेरी खुशियाँ मुझसे छूट रही हैं, मेरी खुशियाँ बहुत पीछे रह गई, मैं बहुत आगे आ गया या बहुत आगे मैं आ गई। यहाँ पर नंबर 4 यानी कि अप्रैल मंथ भी बेहद ज़्यादा इम्पॉर्टेंट मुझे दिख रहा है। एच लेटर भी यहाँ पर बना है। देखो ऐसा दिख रहा है जैसे कि जब ये पर्सन इस तरह से काफ़ी ज़्यादा इमोशनली लेवल पर कमज़ोर पड़ रहे थे ना, तो इन्होंने जैसे कि अपने आप को ही क्लैरिफिकेशन दिया हो, अपने आप को ही इन्होंने झूठ बोला हो कि ये क्यों आपसे दूर गए या क्यों ये हालात आए। तो उन चीज़ों को भी इस पर्सन ने बहुत ज़्यादा सोचा है। यानी कि इमोशनली लेवल पर जितना ये पर्सन आपसे जुड़ रहे थे, उतना ज़्यादा उस इमोशनली लेवल पर अपने आप को ये पर्सन बाहर भी खींचने की कोशिश कर रहे थे, क्योंकि इन्हें पता था कि अगर ये आपसे जुड़ रहे हैं तो वो चीज़ें इन्हें कमज़ोर कर रही हैं। ठीक है, उस चीज़ को इन्होंने कल देर रात तक महसूस करा है। अपने आप को ये हील हुआ हुआ नहीं पा रहे थे। इन्हें ऐसा लग रहा था कि आज भी उसी दर्द में है जिस दर्द में ये कल थे, या आज भी आपका ना होना इन्हें दर्द देता है, इनके दिल को तोड़ता है। उस चीज़ को भी ये पर्सन कल देर रात तक महसूस करते रहे हैं।
ऐसा दिख रहा है जैसे कि इस पर्सन के जो भी रिश्ते रहे हैं आपके अलग, उन रिश्तों से इस पर्सन को हमेशा ठेस मिली है, यानी कि उन रिश्तों में इस पर्सन को वो नहीं मिला जो आपसे मिला। जैसे आप इन्हें बिना जज करे सुन रहे हो, आप इन्हें प्यार दे रहे हो, इन्हें केयर कर रहे हो, लेकिन और रिश्तों में इन्हें वो चीज़ें नहीं मिली। और इस पर्सन ने उनको तवज्जो देने के लिए, उनको अपनी लाइफ में बनाए रखने के लिए आपको ही अपने आप से दूर कर दिया। तो उस चीज़ को ये पर्सन महसूस कर रहे थे एज एन कि किन के लिए मैंने उसे छोड़ा। आपकी यादें, आपके साथ बीते हुए पल एक ऐसे ख्वाब की तरह लग रहे थे कि ये कभी पूरे नहीं होंगे और शायद ये कभी पूरे थे भी नहीं, ये कभी रियलिटी में मैंने जिया भी नहीं, ये शायद एक सपना ही था और अब मैं उस सपने से जागा हूँ या जागी हूँ। तो इस तरह की चीज़ें चल रही थी। एज एन एक स्ट्रेस था कि शायद ये सपना ही था, कुछ वक्त मैं सोया और उस पल मुझे ये सब चीज़ें दिखी हैं। P letter B, B for baby वाला यहाँ पर दिखाई दिया। नंबर 8 यानी कि अगस्त मंथ भी यहाँ पर है। एफ लेटर है, ये देखिए एक बर्ड जैसी बन रही है जो ये पूरी तरह से इंडिकेट कर रहा है। बहुत ज़्यादा इच्छा थी इस पर्सन की आपसे बात करने की, आपकी तरफ बढ़ने की, जैसे कि उड़कर बस आपके पास आ जाएं, आपसे बात करें कि मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई यार, तुम मुझे उस गलती की माफ़ी दोगे या नहीं दोगे, कभी मुझे माफ़ कर भी पाओगे उस गलती के लिए। तो जैसे कि ये आपसे बोल रहे हो। ऐसा दिख रहा है लाइफ में बहुत उलझनें चल रही हैं, बहुत पर्सनली लेवल पर इस पर्सन के बहुत उलझनें चल रही हैं और ये पर्सन उन उलझनों को सुलझा नहीं पा रहे हैं। यहाँ पर एफ लेटर, टी लेटर मुझे बहुत क्लियरली दिखा है। कल देर रात तक ये पर्सन जो आप इनकी केयर करते थे ना, जैसे कि खाना खाया या नहीं खाया, क्या खाया, क्या कर रहे हो, वो जो केयर आप करते थे, बात बात पर पूछते थे ना इनसे कि कब सोए, कितने बजे जागे, कितना वर्क कर रहे हो, वो सब आपकी जैसे एक एक लाइन इन्हें ना याद आ रही हो कि आप इनसे ऐसे पूछा करते थे, आप इनकी केयर दूर रहकर भी इस तरह करते थे या पास थे तो इस तरह करते थे। तो उस चीज़ को भी बहुत ज़्यादा इस पर्सन ने कल देर रात तक याद करा है। इनके दिल में ये चीज़ें चल रही थी कि ये जो दिल तोड़ा है या जो ये दिल टूटा है, क्या ये जुड़ पाएगा कभी, क्या ये आपका दिल जोड़ पाएंगे, क्या अपना दिल जोड़ पाएंगे। अपनी लाइफ में इन्होंने इतनी ज़्यादा चीज़ों को उलझा लिया है, उस चीज़ को ये पर्सन महसूस कर रहे थे। यानी कि सीधे सीधे रास्तों को इन्होंने इतना उलझा लिया कि पता नहीं अब ये सॉल्व हो भी पाएगा या नहीं।
इन्हें ऐसा लग रहा था कुछ अच्छा नहीं है, कुछ अच्छा नहीं हो रहा, सब कुछ ऐसा हो रहा है जैसे बिखर रहा है। ओ लेटर यहाँ पर दिख रहा है, नंबर 10 यानी कि अक्टूबर मंथ भी यहाँ पर है, नंबर 1 यानी कि जनवरी मंथ भी है। इनके दिल में ये चीज़ें थी कि जो आज के हालात हैं, जो आप दोनों के बीच में डिस्प्यूट्स चल रहे हैं, क्या वो हेल्दी वे में कभी शुरू होंगे? क्या कभी उनमें एक ऐसी शुरुआत होगी कि हम उन पलों को, उस कड़वाहट को पीछे छोड़कर एक नई शुरुआत कर पाएंगे? जो हमने एक दूसरे के दिल को जख्मी कर दिया, क्या हम ही दोनों उन जख्मों को भर पाएंगे? क्या मैं अपने जख्मों को भर पाऊँगा या नहीं पाऊँगा? जेंडर स्पेसिफिक नहीं है। तो वो चीज़ें ये पर्सन कल देर रात तक सोच रहे थे। हाँ प्यार है, लेकिन क्या वो जख्म भर जाएंगे उस प्यार से? वो सवाल इस पर्सन को कल देर रात तक जैसे चीर रहे हों, ऐसा ही नहीं फील हो रहा था। चलिए टैरो से और देखते हैं, साथ में राशियाँ भी आपको बताई जाएंगी। गाइड कीजिए और बताइए यूनिवर्स कल देर रात तक व्यूअर्स के पर्सन की क्या एनर्जीज, क्या सोच रही है, गाइड कीजिए बताइए। पहला आपका आया है गिल्ट, गाइड कीजिए बताइए यूनिवर्स, गाइड कीजिए। आइसोलेशन, उदास तो ये पर्सन थे कल देर रात तक, ये चीज़ें हमें Candle Wax के थ्रू भी पता चली और इससे भी यहाँ पर बहुत क्लियरली पता चल रही हैं। अलोननेस, गाइड कीजिए बताइए यूनिवर्स। The fool, guide कीजिए बताइए यूनिवर्स कल देर रात तक व्यूअर्स के पर्सन की क्या एनर्जीज रही, क्या सोच रही। मोमेंट टू मोमेंट हीलिंग, जो मैंने आपको यहाँ पे भी बताया था वही यहाँ पे है। गाइड कीजिए बताइए यूनिवर्स कल देर रात तक व्यूअर्स के पर्सन की क्या एनर्जीज रही। The outsider, receptivity, cleansing to the past and bottom of the deck है ऑर्डिनरीनेस। तो एनर्जीज डिस्कस करेंगे। देखिए वैसे तो ऑल साइन बेस्ड रीडिंग होती है, लेकिन यहाँ पर जो स्ट्रॉन्ग में मुझे एनर्जी दिखी है वो है एक्वेरियस, वर्गो एंड ये आपका हो गया अर्थ साइन, ये आपका हो गया एयर साइन, ये तीनों कार्ड्स आपके हो गए वाटर साइन। तो ये मुझे यहाँ पर स्ट्रॉन्ग में एनर्जीज दिखाई दी है। अगर आप रीडिंग से अपने आप को कनेक्ट कर पा रहे हैं तो डेफिनेटली ये रीडिंग आप लोगों के लिए है। यहाँ पर आपके लिए नंबर 5 एंड नंबर 8 बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी कि आपका मई और अगस्त मंथ जो आपसे इसी पर्सन के माध्यम से जुड़ा हुआ है। एज एन ये इनका बर्थ मंथ हो, आपका बर्थ मंथ, आप इस मंथ में मिले थे, बिछड़े थे, तो ऐसे करके आपको ये नंबर या ये मंथ लेकर चलने होंगे। यहाँ पर ये चीज़ें हैं कि कल देर रात तक पहली चीज़ तो ये पर्सन पास्ट के बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे थे और उस पास्ट के बारे में जितना ज़्यादा ये सोच रहे थे उतना ज़्यादा इन्होंने अपने आप को स्टक पाया।
एज एन इनके दिल में ये चीज़ें थी कि क्या ये पास्ट हम दोनों एक दूसरे के मन से निकाल पाएंगे, जो भी आप दोनों के बीच में बीते दिनों में हुआ है या होता आ रहा है। क्या दोनों इस चीज़ के लिए गिल्टी खुद भी फील करेंगे या उस चीज़ को गिल्ट के तौर पर बाहर निकाल भी पाएंगे, और उसके बाद क्या दोनों हम दोनों हील हो पाएंगे या नहीं पाएंगे। तो उस तरह के सवाल इस पर्सन को कल देर रात तक जैसे कि परेशान कर रहे हो, खाए जा रहे हो, ऐसा यहाँ पर दिख रहा है। यहाँ पर ये चीज़ें हैं कि ये पर्सन आप में वो चीज़ें देखते हैं आज भी जो आपने नहीं दिया है, एज एन जो केयर दी है उस चीज़ को ये पर्सन ना नकार नहीं सकते, उसे ये पर्सन ना चाह कर भी उसे इन्हें एक्सेप्ट करना है, तो वो चीज़ें तो यहाँ पर है। बेसिकली इनके साथ क्या हो रहा है ना कि ये जितना ज़्यादा आपके बारे में सोच रहे हैं या जितना ज़्यादा इस रिश्ते के बारे में सोच रहे हैं, उतना ज़्यादा इन्हें एक नई शुरुआत करने में अब डर लग रहा है। उतना ज़्यादा ये पर्सन एक नई शुरुआत को लेकर अपने जो कदम है ना वो फूक फूक कर रखना चाह रहे हैं, रिस्क नहीं लेना चाह रहे हैं। तो यहाँ पर पॉसिबिलिटी है कि इस पर्सन के पास्ट में या तो आपके साथ कुछ हुआ है, कुछ टॉक्सिसिटी यहाँ पर आई है जिससे ये बाहर नहीं निकल पा रहे हैं, या फिर इनका जो फैमिली बैकग्राउंड है वहाँ पर किसी तरह की टॉक्सिसिटी इन्होंने देखी है जिससे ये बाहर नहीं निकल पा रहे हैं, या फिर यहाँ पर ये पॉसिबिलिटी है कि पास्ट में ही किसी ऐसे रिलेशनशिप से निकले हैं जिससे ये बाहर नहीं निकल पा रहे हैं। मतलब पास्ट इस पर्सन से अभी भी जुड़ा हुआ है और ये उसे भुलाने की बजाय और ज़्यादा अपने आप को स्टक कर रहे हैं, और कल देर रात भी इन्होंने कुछ ऐसा ही यहाँ पर काम करा है। अपने आप को ना आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा डिस्ट्रैक्ट करने की कोशिश करते हैं, अकेला रखते हैं, इमोशनली लेवल पर अपने आप को पहुंचने नहीं देते हैं। और जब इन्होंने कल देर रात भी अपने आप को इमोशनली लेवल पर बहुत कमज़ोर पाया ना, तो इन्होंने अपने आप को संभाला भी, ठीक है। ऐसा नहीं है कि ये पर्सन इमोशनली लेवल पर कमज़ोर पड़े और फिर ये संभाल नहीं पाए, इन्होंने डेफिनेटली अपने आप को संभाला भी। लेकिन हाँ, अब आपसे कुछ ऐसी यादें इस पर्सन की जुड़ गई हैं जो इन्हें रुलाती भी हैं, जो इन्हें हर्ट भी करती हैं, या किसी पॉइंट पर इन्हें गिल्टी भी फील कराती हैं। उस चीज़ को ये पर्सन कल देर रात तक बहुत ज़्यादा महसूस करते रहे हैं। थोड़ा सा और देखती हूँ, 4 कार्ड्स निकाल के गाइड कीजिए, बताइए व्यूअर्स के पर्सन की कल देर रात तक की क्या एनर्जीज रही, क्या सोच रही, क्या कुछ इनके मन में कल देर रात तक चलता रहा। यूनिवर्स गाइड कीजिए। हीलर ऑफ the edges, देखो इनके साथ ये प्रॉब्लम हो रही है कि ये ना जो जख्म मिले हैं उनसे हील नहीं हो पा रहे हैं, उनसे बाहर नहीं निकल पा रहे हैं, जिसके चलते ये अपनी ज़िंदगी में और आते हुए अबेंडेंस को, आते हुए खुशियों को रोक रहे हैं या आपको अपनी तरफ बढ़ने से रोक रहे हैं।
देखो यहाँ पर दिल टूटा है, ऐसा नहीं है कि आपका दिल टूटा है, टूटा इनका भी है, चाहे यहाँ पर कम और ज़्यादा टूटा हो भाई, लेकिन सबको अपने अपने दुख ज़्यादा लगते हैं कभी किसी पॉइंट पर। इनको कल देर रात तक यही लग रहा था कि इस टूटने के बाद अब जुड़ नहीं पा रहे हैं, इनके लिए डिफ़िकल्ट बनता जा रहा है अपने आप को वापस से जोड़ना। उस चीज़ के बारे में इस पर्सन ने कल देर रात तक बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग करी है। ये पर्सन ना हर किसी को अब शक की निगाहों से देखते हैं, ऐसा इन्हें लगता है कि पता नहीं कौन किस इंटेंशन से इनकी तरफ बढ़ रहा है, और हर किसी की बात में ये पर्सन ये देखते हैं कि इसमें इसका ही कोई मतलब है, इसमें इसका ही कोई मतलब है। और उसके पीछे की वजह ये है, देखो ये पर्सन ना एनजाइटी में है, एनजाइटी को फेस कर रहे हैं इस रीज़न की वजह से। अपने आप को पूरी तरह से खाली पा रहे हैं ये। फाइनेंशियली लेवल पर भी हो सकता है इनकी लाइफ में चीज़ें चल रही हो, लेकिन क्योंकि हम लव रीडिंग कर रहे हैं जिसमें ये अपने आप को हर तरह से खाली पा रहे हैं, और कल देर रात भी इन्होंने अपने आप को पूरी तरह से खाली ही पाया, ऐसा भी है। चलिए देखते हैं इनके मैसेजेस आपसे कहना क्या चाह रहे थे ये पर्सन कल देर रात तक। गाइड कीजिए, बताइए व्यूअर्स के पर्सन के मैसेजेस दीजिए, बताइए कहना क्या चाह रहे थे व्यूअर्स के पर्सन कल देर रात तक व्यूअर्स से। यूनिवर्स गाइड कीजिए, बताइए। I failed to express my true feelings for you. इन्हें ऐसा लग रहा था कि देखो जो ये आपके लिए फीलिंग्स रखते हैं ना, वो आपको शायद ये सही से बता नहीं पाए, ठीक है। I will happy if you choose me, मैं खुश हूँगा या होंगी अभी भी अगर तुम मुझे चुनते हो तो। I want to do work on our dreams together. ये आपसे कहना चाह रहे थे कि मैं तो अभी भी यही चाहता हूँ या चाहती हूँ कि हम दोनों ही अपने सपनों को पूरा करने के लिए साथ में काम करें। You are my happiness my magic, क्योंकि तुम ही मेरी खुशी हो, तुम ही मेरी ज़िंदगी का मैजिक हो। I hesitate to express my feelings. अब ये पर्सन डेफिनेटली हेजिटेशंस तो रख रहे हैं आपको अपनी फीलिंग्स जाहिर करने को लेकर, मतलब बता नहीं पा रहे हैं आपको अब ये। I feel you leaving me behind. इन्हें ऐसा लग रहा है कि आप अब इन्हें पीछे छोड़ चुके हो, आगे बढ़ गए हो, पीछे इन्हें छोड़ चुके हो। I want to spend my whole life with you, मैं तो तुम्हारे साथ अपनी पूरी ज़िंदगी जीना चाहता हूँ या चाहती हूँ। I miss you, do you miss me, मैं तो तुम्हें मिस करता हूँ या करती हूँ, क्या तुम मुझे मिस करते हो। Sometimes I feel now you don't love me. इन्हें ऐसा लगता है कि शायद अब आप इनसे प्यार नहीं करते हो। I remind my memories with you every day. ये आपको हर एक दिन, हर एक पल, हर एक घड़ी याद करते हैं, आपसे ही ये कहना चाह रहे थे। तो ये थी मेरी रीडिंग कि कल देर रात तक आपके पार्टनर किस एनर्जी में रहे, किस सोच में रहे, क्या कुछ इन्होंने कल देर रात तक आपके लिए, आपके साथ के लिए सोचा। I hope आपको रीडिंग के माध्यम से क्लियरिटी मिली हो, आप कनेक्ट कर पाए हो। अगर आपको क्लियरिटी मिलती है, आप कनेक्ट कर पाते हैं तो बताइएगा ज़रूर। चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा ताकि मैं आप लोगों के लिए इसी तरह से नई नई रीडिंग्स, नए नए टॉपिक्स लेकर आ सकूं और हम लोगों का साथ, हम लोगों का प्यार यूं ही बना रहे। आज के लिए बस इतना ही। Okay, bye bye.